Bharat Hindi movie review. Salman Khan की Bharat, एक आदमी और एक राष्ट्र की यात्रा। 2019 में रिलीज हुई Bharat Ali Abbas Zafar द्वारा निर्देशित और अतुल अग्निहोत्री, अलवीरा खान अग्निहोत्री, भूषण कुमार और कृष्ण कुमार द्वारा reel life productions, Salman Khan films और टी सीरीज के बैनर तले निर्मित एक भारतीय हिंदी भाषा की film है। film में SALMAN KHAN Bharat की मुख्य भूमिका में हैं, जबकि Katrina Kaif, Sunil Grover, jackie shroff, Disha Patani, Tabu और Nora Fatehi मुख्य भूमिकाओं में हैं। यह दक्षिण कोरियाई film Ode to My Father 2014 का आधिकारिक रूपांतरण है और एक आम आदमी Bharat की नज़र से कई दशकों के Bharat के इतिहास पर एक उदासीन नज़र डालता है, जिसका जीवन राष्ट्र की यात्रा को दर्शाता है। film की शुरुआत 2010 में होती है, जिसमें SALMAN KHAN द्वारा अभिनीत 70 वर्षीय Bharat अपनी जीवन यात्रा पर नजर डालते हैं। उनका जीवन उन्नीस सौ सैंतालीस में शुरू होता है, जो Bharat के विभाजन का वर्ष है, जो कहानी के लिए एक महत्वपूर्ण क्षण भी है। jackie shroff द्वारा अभिनीत Bharat के पिता विभाजन के कारण होने वाली अराजकता के समय परिवार को एक साथ रखने का वादा करते हैं, जो Bharat के व्यक्तिगत विकास, जिम्मेदारी और लचीलेपन की यात्रा की शुरुआत को चिह्नित करता है। उनके पिता और छोटी बहन पाकिस्तान में पीछे रह जाते हैं और Bharat का आजीवन मिशन उनके साथ फिर से जुड़ना बन जाता है। इसके बाद कथा दर्शकों को भारतीय इतिहास के विभिन्न युगों में ले जाती है। प्रत्येक चरण Bharat के जीवन के महत्वपूर्ण क्षणों को दर्शाता है। 1970 के दशक में मध्य पूर्व के तेल क्षेत्रों से लेकर 1960 के दशक के Bharat के सर्कस स्टेज तक Bharat अलग-अलग काम करता है, रिश्ते बनाता है और तेजी से बदलते Bharat के परीक्षणों और विजय का अनुभव करता है। यह film एक व्यक्ति की व्यक्तिगत कहानी और स्वतंत्रता के बाद के आशावाद से लेकर आधुनिक समय की वैश्वीकृत दुनिया तक देश के विकास का एक रूपक प्रतिनिधित्व है। SALMAN KHAN ने Bharat के किरदार को कई दशकों तक निभाया है, जिसमें उनके अभिनय में परिपक्वता देखने को मिलती है क्योंकि वे किरदार के जीवन के विभिन्न चरणों से गुजरते हैं। खान ने Bharat में एक संयमित गरिमा लाई है, जो तीव्र भावनाओं के क्षणों को आंतरिक शक्ति की भावना के साथ संतुलित करती है। यह film उन्हें अपनी पिछली कई एक्शन भारी भूमिकाओं की तुलना में एक गहरे चरित्र की खोज करने का मौका देती है और वे उस जिम्मेदारी और उम्मीद का बोझ उठाते हैं जिसकी किरदार मांग करता है।
कुमुद रैना की भूमिका निभा रही Katrina Kaif Bharat की प्रेमिका हैं और अपने आप में एक मजबूत किरदार हैं। पितृसत्तात्मक समाज में एक प्रगतिशील महिला के रूप में कैफ के चित्रण ने इसकी बारीकियों और गहराई के लिए प्रशंसा अर्जित की। SALMAN KHAN के साथ उनकी केमिस्ट्री, हालांकि उनकी पिछली फिल्मों की तुलना में अलग तरीके से दिखाई गई है, एक अधिक परिपक्व सम्मानजनक रिश्ते को दर्शाती है। Bharat के सबसे अच्छे दोस्त और जीवन भर के वफादार साथी विलायती की भूमिका में Sunil Grover का एक और शानदार प्रदर्शन था। ग्रोवर ने film में हास्य और दिल की एक परत ला दी है, जो कथा की गंभीरता को कम किए बिना हास्य राहत प्रदान करती है। jackie shroff और Tabu ने भी अपनी सहायक भूमिकाओं में गंभीरता दिखाई है, खास तौर पर श्रॉफ, जिनकी Bharat के पिता के रूप में संक्षिप्त लेकिन महत्वपूर्ण भूमिका ने पूरी film के लिए भावनात्मक स्वर निर्धारित किया है। अपने मूल में Bharat प्रेम, हानि और आशा के बारे में एक film है। उन्नीस सौ सैंतालीस में Bharat का विभाजन film की भावनात्मक रीढ़ है, जैसा कि मूल दक्षिण कोरियाई film Ode to My Father के लिए था। अपनी मातृभूमि और परिवार से अलग होने का आघात एक केंद्रीय विषय है और Bharat का अपने पिता से किया गया वादा उसके जीवन की प्रेरक शक्ति बन जाता है। यह वादा राष्ट्र के रूपक के रूप में परिवार के विचार के लिए एक प्रतीकात्मक प्रतिबद्धता के रूप में भी कार्य करता है, जिसमें Bharat के व्यक्तिगत संघर्ष विभाजन के बाद के Bharat के सामूहिक अनुभव को दर्शाते हैं। film अन्य महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटनाओं को भी छूती है, जैसे 1970 के दशक में मध्य पूर्व में आर्थिक प्रवास, 1990 के दशक में भारतीय अर्थव्यवस्था का उदारीकरण और एक वैश्वीकृत Bharat का उदय। उदाहरण के लिए, मध्य पूर्व में एक तेल रिग पर Bharat का काम न केवल उसकी व्यक्तिगत यात्रा को दर्शाता है, बल्कि Bharat की बढ़ती आर्थिक आकांक्षाओं और व्यापक दुनिया से उसके जुड़ाव का भी प्रतीक है। कुमुद का किरदार एक और महत्वपूर्ण विषय को सामने लाता है, भारतीय समाज में महिलाओं की उभरती भूमिका। Bharat को प्रपोज करने का उसका फैसला, उसकी स्वतंत्रता और उसका करियर उन्मुख मानसिकता Bharat के इतिहास के शुरुआती दशकों में महिलाओं की पारंपरिक अपेक्षाओं के विपरीत है, जो दर्शाता है कि देश सामाजिक रूप से कैसे विकसित हुआ है। Ali Abbas Zafar का निर्देशन शानदार है, जो कहानी के महाकाव्य पैमाने को दर्शाता है। यह film दर्शकों को मध्य पूर्व के रेगिस्तानों से लेकर 1960 के दशक के Bharat की हलचल भरी सड़कों तक कई परिदृश्यों में ले जाती है।
ज़फ़र इन दृश्य सेटिंग्स का उपयोग न केवल ऐतिहासिक संदर्भ प्रदान करने के लिए करते हैं, बल्कि Bharat की भावनात्मक यात्रा को बढ़ाने के लिए भी करते हैं। प्रतीकात्मक इमेजरी का उपयोग, जैसे कि विभाजन का प्रतिनिधित्व करने के लिए ट्रेनें या Bharat के आर्थिक उदय का प्रतीक करने के लिए तेल रिग, कहानी को गहराई देते हैं। मार्सिन लास्कावीक द्वारा की गई सिनेमैटोग्राफी film में एक समृद्ध बनावट लाती है, खासकर एक्शन सीक्वेंस और भावनात्मक क्षणों में। रंग पैलेट समय के साथ बदलता रहता है, जिसमें विभाजन युग को चिह्नित करने वाले सीपिया टोन और अधिक आधुनिक, समृद्ध दशकों को परिभाषित करने वाले चमकीले रंग हैं। विशाल शेखर का संगीत स्कोर और साउंड ट्रैक भी film को पूरक बनाता है, जिसमें स्लो मोशन और चाशनी जैसे गाने film के अधिक गंभीर क्षणों के विपरीत एक हल्का, अधिक उत्सवपूर्ण स्वर जोड़ते हैं। Bharat को आलोचकों और दर्शकों दोनों से मिश्रित प्रतिक्रिया मिली। SALMAN KHAN के अभिनय और कहानी की भावनात्मक गहराई की कई लोगों ने प्रशंसा की, साथ ही film की महत्वाकांक्षा इतिहास के इतने बड़े कालखंड को कवर करने की थी। SALMAN KHAN और KATRINA Kaif के बीच की केमिस्ट्री और मजबूत सहायक अभिनय, विशेष रूप से सुनील ग्रोवर की, को व्यापक रूप से सराहा गया। हालांकि film की आलोचना भी हुई। कुछ दर्शकों को लगा कि film की गति असमान थी, कुछ हिस्से धीमे थे जबकि अन्य जल्दबाजी में बने हुए लग रहे थे। कुछ आलोचकों ने भारी भरकम मेलोड्रामा, खास तौर पर भावनात्मक दृश्यों में, को अत्यधिक पाया। इसके अतिरिक्त, जबकि Bharat ने महत्वपूर्ण ऐतिहासिक और सामाजिक विषयों को शामिल करने का प्रयास किया, कुछ लोगों ने महसूस किया कि भावनात्मक नाटक के पक्ष में इन अन्वेषणों की गहराई का त्याग किया गया। इन आलोचनाओं के बावजूद Bharat ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया, दुनिया भर में 325 रुपए करोड़ से अधिक की कमाई की। यह विशेष रूप से दर्शकों के साथ प्रतिध्वनित हुआ, जिन्होंने पुरानी यादों, भावनाओं और SALMAN KHAN के बड़े से बड़े व्यक्तित्व के मिश्रण की सराहना की। film को Bharat के इतिहास के मानवीय पक्ष के चित्रण के लिए भी सराहा गया, जिसमें व्यक्तिगत कहानियों पर ध्यान केंद्रित किया गया, जो देश के विकास और चुनौतियों की बड़ी कहानी बनाती हैं। Bharat एक ऐसी film है जो व्यक्तिगत और राजनीतिक को संतुलित करती है, जो एक व्यक्ति की नज़र से आधुनिक Bharat के इतिहास की यात्रा पेश करती है। SALMAN KHAN का Bharat का चित्रण film को आगे बढ़ाता है, जिसमें उनका चरित्र Bharat की लचीलापन, आशा और जटिलता को दर्शाता है।
हालांकि film में कुछ खामियां हैं, खासकर गति और मेलोड्रामा के मामले में, लेकिन यह दर्शकों के साथ पुरानी यादें और भावनात्मक जुड़ाव बनाने में सफल रही है। SALMAN KHAN के प्रशंसकों और महाकाव्य कहानी कहने के प्रेमियों के लिए Bharat अभिनेता की व्यापक फिल्मोग्राफी में एक उल्लेखनीय जोड़ है।